अफगानिस्तान के सभी वरिष्ट पदादिकारी साथियों नमस्कार सबसे पहले तो मैं आप से ख्षमा चाहता हूँ मुझे आने में देर हुई हमारा संसत का सत्रा चल रहा है और संसत में कुछ कारकम के कारण मेरा वहां रहना बहुत जरूरी हो गया आज हम भारत अफगानिस्तान दोस्ती की लंबी रह में एक और माइल्स्टोन रखने जा रहे हैं भारत और अफगानिस्तान सिर्फ जियोग्राफी से ही नहीं बलकि हमारे इतियास और हमारे कल्चर भी आपस में जुड़े रहे हैं एक दूसरे को प्रभावित करते रहें ये सद्यों पुराने संपर्क हमारी भाशाओं हमारे खानपान हमारे संगीत हमारे साहित में जलकते हैं फ्रेंट्स सभी जानते हैं कि नदिया विश्व की महान सब्यताओं की वाहक रही हैं नदियों ने जीवन दाता बनकर हमारे राश्ट हमारे समाज को परिभाशित किया है भारत में हम अपनी गंगा नदी को एक माता का दर्जा देते हैं और उसके काया कल्ब के लिए हमने अपना नमामी गंगे कार्कम शुरू किया है नदियों के लिए ये सम्मान भारत और अफगानिस्तान की साजा सांसकूर्तिक विरासत है हमारे यहां रुगवेत का नदी तुती सुक्त हमारे छेत्र में बहने वाली नदियों की प्रसंसा करता है मौलाना जलादुदिन रुमी ने नदियों के शक्ति साली सब्रतागत समंद के बारे में कहा था जो नदी तुम में बहती है वो मुझ में भी बहती है साथियों पिछले लगभग दो दसकों से भारत अफगानिस्तान के प्रमुख विकास साजीदारों में रहा है अफगानिस्तान ने हमारी विकास परियोजनाई, इंफरसक्चर, कैपसिटी बिलिंग, कृष्ची, सीक्ष्या, स्वास्त जैसे अनेक सेक्टरस में हमारी योजनाई फैली है एक दसक पहले पूले खुमरी से ट्रांस्मिशन लाइन के निर्मान थे, काबूल शहर में विजली की आपूर्ति बहतर हुई 218 किलोमेटर लंबे डेलाराम खरंज राजमार ने अफगानिस्तान के लिए कनेक्टिवीटी का एक विकल प्रदान किया कुछ वर्ष पहले बने मैत्री बांच से हैरात में बिजली और सीचाय का सिस्टीम सुरुद्वर रूबा अफगानिस्तान के संस्वत का निर्मान भारत और अफगानिस्तान की जनता का डेमोक्रेशी के प्रती लगाव का महत्वपुन प्रतिक रहा इन सभी प्रोदेश का एक प्रमूक पहलू यह रहा कि इन से भारत और अफगानिस्तान की दोस्ती हमारी अपने आपसी साज़ेदारी और मजबूत हुई यही दोस्ती यही निकरता कोवीड महामारी के खिलाब भी हमारे बीच दिखती रही है चाहे दवाईयां और पीपीई हो या भारत में बनी वैक्सीन की सप्लाई हमारे लिए अफगानिस्तान के आवश्यक्ता है हमेशा महत्वपुन रही है और रहेगी इसलिए मैं यह कह सकता हूँ कि आज हम काबूल में जिस सहतूत बांद के निर्माण पर समझोता कर रहे हैं उसकी दीव सिर्फ इटो और मोर्टार पर नहीं बनेगी बलकि भारत अफगान दोस्ती की ताकत पर टिकी होगी काबूल शहर भारत के लोगों के दिल और दिमाग में बसा है कई पीडिया जैसे आपने उलेक किया गुर्देव रविद्रना टगोर की काबूली वाला कहानी पढ़कर बड़ी हुई है और इसलिए मुझे विशेश खुशी है कि सहतुत बान परियोजना से काबूल शहर के नागरिकों को पेजल सुविदा परदान होगी साथ साथ काबूल नदी काबूल नदी बेसिन में एक सींचाई नेटवर्क का विकास भी होगा साथियों जब मैं सौंसत भवन के उद्घाटन के लिए दिसंबर 2015 में काबूल आया था तब मैंने हर अफगान पुरुष महिला और बच्चों की आँखों में भारत के लिए बड़ा प्यार देखा था अफगानिस्तान में मुझे ऐसा नहीं लगा कि मैं किसी दूसरे के घर में हूँ मुझे ऐसी एनुभुती हुई थी कि खाने खुद अस्त ये अपना ही घर है ये बद्रखसा से निम्रोच और हैराच सकंदार तक हर अफगान भाई और भेहन को ये विश्वाद दिलाना चाहता हूँ कि भारत आपके साथ खड़ा है आपके धैरिय, साहस और संकल्प की यात्रा के हर कदम पर भारत आपके साथ रहेगा कोई भी बाहरी ताकत अफगानिस्तान के विकास को या भारत अफगानिस्तान दोस्ती को रोक नहीं सकती एक्सलेंसी, अफगानिस्तान में बढ़ रही हिंसा से हम चिंतित है निर्दोष नागरिकों, पत्रकारों और कायरकरताओं को कायरता पूर्ण धंग से निशाना बनाया जा रहा है। प्रणोसी और मजबूत स्ट्रेजिक पार्टर के रुप में भारत और अफगानिस्थान दोनों ही अपने एक शेत्र को आतंगबार्द और उग्रवाद से और यसे भैंकर संकर से मुक्त देखना चाहते हैं। भारत एक ऐसी शांति प्रक्रिया का समर्छन करता रहा है जो अफगानिस्थान के नित्रुट्व में हो, अफगानिस्थान के स्वामित्व में हो, और अफगानिस्थान के नियंत्रण में हो। अफगानिस्तान के अवाम में अंदरूरी एक जुटा को मजबूत करना बहुत जरूरी है। मुझे विश्वास है कि एक जुट अफगानिस्तान किसी भी चुलोती का सामना करने के लिए सक्षम है। अफगानिस्तान की सफलता में हम भारत की और से अपने पूरे ख्षेत्र की सफलता देखते हैं, हम एक बार फिर सभी अफगान मित्रों को भारत की दोस्ती का पूरा विश्वास देता हूँ, भारत पर रखे आपके विश्वास के लिए मैं रदय से सभी अफगान के मेरे प् सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूले